आज हम बेसन के लड्डू बना रहे हैं और बिल्कुल परफेक्ट मेजरमेंट मैं बताऊंगी ताकि आप फर्स्ट टाइम ही बहुत ही अच्छे लड्डू बना के तैयार कर लोगे और रख लोगे। तो ये देखो इसका अंदर से मैं टेक्सचर दिखा रही हूँ कि बिल्कुल कितने अच्छे हमारे बने हैं। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। मोस्ट welcome है आप सभी का आपके अपने YouTube channel cook and bake with Manju में। तो देखिए ये हम दो कप बेसन लिया है मैंने। आप कटोरी से नाप ले सकते हो, आप किसी भी चीज़ से नाप ले सकते हो। तो जैसे मैं नाप ली हूँ तो उसी के अकॉर्डिंग आप फिर बना सकते हो। तो दो तीन मिनट के लिए हम इसको खाली बगैर घी के ही ऐसे ही हल्का सा सेकेंगे और गैस इसकी हाई बिल्कुल नहीं करनी है, नहीं तो जल जाएगा। तो ये देखो हमने हाफ कप मेल्टेड घी लिया है और इसमें ना आप बिल्कुल एकदम मत डालना, हल्का हल्का डालना, तो आपका बेसन भी जल्दी भुनेगा। और इसमें क्या है, जो लास्ट में फिर घी हमारा बेसन छोड़ देता है ना, वो नहीं छोड़ेगा। तो मैं एक साथ बिल्कुल घी नहीं डाल रही हूँ, हम तीन या चार बार करके डालेंगे। और इस प्रोसीजर में हमारा पूरा घी लगने वाला है आधा कप से एक चम्मच ज़्यादा, एक चम्मच यानी कि टेबल स्पून, टेबल स्पून भी ज़्यादा ही हो जाएगा, जो खाने वाली स्पून है वो। तो एक फुल भर के हमारा हाफ कप लगेगा घी और दो कप ये बेसन है। तो ये जो गुठलियाँ पड़ जा रही है ना, इसको बीच बीच में साथ साथ तोड़ते जाना। तो ये तोड़ तोड़ के ये देखो हमारा बिल्कुल बहुत ही अच्छे से बेसन हो गया और ये अभी हमारा बेसन ब्राउन होने लग गया है। और इसके फुल प्रोसीजर में हमारा टाइमिंग क्या लगेगा वो भी मैं आपको बता दूंगी साथ साथ। और ये देखो हम चलाते जा रहे हैं, चलाते जा रहे हैं और ना फ्लेम को हमने कम कर रखा है। अगर हाई फ्लेम पे करोगे तो इसमें ना जलने की खुशबू आ जाएगी, फिर आपके लड्डू ना अच्छे नहीं बनेंगे। तो इसलिए इसको कम गैस पे ही भूनना, पेशेंस के साथ थोड़ा सा टाइम ज़रूर लगता है, बट आपका रिजल्ट ना बहुत ही परफेक्ट आएगा। और इसको देखो बार बार चला रहे हैं, चला रहे हैं और फिर बीच में घी डाल देंगे। ये देखो ये जो हाफ कप में बचा हुआ घी मैंने डाल दिया, ये मैंने ना हाफ कप से थोड़ा सा कम लिया था तो मैं थोड़ा सा और लूँगी। एक तो फुल क्योंकि हाफ कप लगेगा हमारा और थोड़ा ज़्यादा भी लगेगा तो वो भी मैं लूँगी। अभी दीपावली आ रही है, आप इसको पहले से ही बना के रख लो क्योंकि ये फेस्टिवल के लिए भी बहुत अच्छे होते हैं। और अभी वैसे भी सर्दियाँ आ रही हैं तो सर्दियों में भी बेसन के लड्डू बहुत ही मस्त लगते हैं खाने में। और ये मतलब आप आराम से इसको ना एक हफ्ते के लिए स्टोर करके रख सकते हो, बिल्कुल आपके ये ख़राब नहीं होंगे और बहुत ही अच्छे रहेंगे। तो ये देखो ऑलमोस्ट हमारा ये भुन चुका है।
ये देखो, ये हमारा पूरा अच्छे से भुन चुका है। तो गैस की फ्लेम को तो हम बंद कर देंगे और अभी इसमें हमने जो ड्राई फ्रूट डालने हैं वो भी डालेंगे। अगर आपको नहीं डालना है तो आप स्किप भी कर सकते हो, बट मैंने डाले हैं और इलायची पाउडर मैंने डाला है। तो थोड़ा चलाएँगे दो मिनट के लिए, फिर उसके बाद ना हम गैस बंद कर देंगे। तो ये देखो, ये हमने बहुत अच्छे से इसको मिक्स करना है। तो अच्छे से हम इसको बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये जो हमारे कड़छी पे या आप किससे कर रहे हो उससे ये जो लग जाता है उसको भी बीच बीच में हटा लेते हैं, नहीं तो ना फिर वो हमारा ब्राउन नहीं होगा अच्छे से और हमारे कढ़ाई वाला ब्राउन हो जाएगा। ये देखो, ये हमारा हो गया है अभी। इसको अभी हम नीचे उतार के भी ना थोड़ी देर चलाना है। क्यों चलाना है? क्योंकि ना बहुत हीट है इसमें अभी, हमारी कढ़ाई बहुत गर्म है और बेसन भी अपना ना गर्माहट छोड़ता है, तो इस वजह से ना ये और गर्म रहती है देर तक, तो इसको चलाना है। तो देखो, दो मतलब कप हमारा बेसन था, तो उसमें ना हमने एक कप ये पिसी हुई चीनी या बूरा ली है मैंने, तो जो बूरा मिलती है बाज़ार में वो मैंने ली है। आप पिसी हुई चीनी भी ले सकते हो। और ये एक कप बिल्कुल इसका परफेक्ट मीठा है, नहीं ये कम मीठा है और न ये ज़्यादा है। अगर आपको कम ज़्यादा करना है तो आप कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग, लेकिन ये जो बिल्कुल जो मीडियम नॉर्मल खाते हैं वैसा मीठा ये परफेक्ट वाला। तो इसको बिल्कुल अच्छे से हमने हाथों से मिला लेना है और अभी इसके लड्डू बनाने हम स्टार्ट करेंगे। तो आप एक हाथ से भी बना सकते हो लड्डू मेरी तरह, दोनों हाथों से भी बना सकते हो और लड्डू का साइज आप बड़ा छोटा जितना भी चाहो आप कर सकते हो। तो ये देखो, ये हमने एक लड्डू बनाया। अभी धीरे धीरे करके हम सारे लड्डू बना लेंगे ऐसे ही सेम। और मैंने ये बहुत बड़ा साइज बिल्कुल नहीं किया है और बहुत छोटा भी नहीं किया है। जो मीठा मिलाने वाला प्रोसीजर है ना, ये बिल्कुल ठंडा होने पे नहीं करना है, थोड़ा हल्का गर्म रहे, आपके हाथों को अच्छे से सहन हो जाए उतने पे ही करना है, नहीं तो ये ठंडा होने पे टाइट हो जाएगा, आपके लड्डू अच्छे से नहीं बनेंगे। तो ये देखो, एक एक करके हमने सारे लड्डू ऐसे ही हम बना लेंगे पूरे। और मैं कभी दो हाथ से भी बना रही हूँ, कभी एक हाथ से भी बना रही हूँ। और अभी देखो, इसको डेकोरेट करेंगे हम पिस्ता से। आपके पास जो भी ड्राई फ्रूट है आप उससे डेकोरेट कर सकते हो। एक ये मार्केट वाला लुक देने के लिए हम इसको डेकोरेट कर रहे हैं, क्योंकि लड्डू तो हमारे बहुत टेस्टी पहले ही बन चुके हैं। तो आप भी अपनी गेस्टों को इस दीपावली दीपावली पे पक्का ही घर की बनी मिठाई लड्डू खिलाना और अपने परिवार को भी और गेस्टों को देना भी, क्योंकि बहुत टाइम नहीं लगता है और बहुत कम खर्चे में। तो मार्केट की मिलावट वाली मिठाई से आप बच जाओगे, अपने और अपने परिवार को स्वस्थ रखें।